नमस्कार मैं हूँ यास्मी बॉलिवुड अक्ट्रस कंगना रनौद सोशल मीडिया पर काफ़ी आक्टिव है सुशान सिंग राजपूत केस में सोशल मीडिया की पावर को देखते वे उन्होंने सोशल मीडिया पर खुद आने का फैसला लिया इससे पहले उनकी टीम सोशल मीडिया अकाउंट चलाती थी ट्विटर पर आने के बाद वो काफी आक्टिव हैं और आए दन कुछ न कुछ ट्वीट कर रहे हैं जो लोगों को काफी प्रभावित कर रहा है चाहे वो सुशान सिंग राजपूत का मामला हो या फिर कोई और मुद्धा वहीं अब कंगना ने PM Care Fund को लेकर एक ट्वीट किया दरसल कोरोना वाइरस से लड़ने के लिए PM मोदी ने PM Care Fund बनाया था लेकिन समय के साथ इस Fund पर कई तरह के सवाल उठाये जाने लगे प्रधानमंत्री जी जो करोडों के विश्वसनिय हैं मैं कौन होती हूं उनसे सवाल पुछने वाली हमने एक ही उसूल पे जिंदकी जी है जिस पे भरोसा किया उसको कभी परखा पहले तो आप ये जान लें कि कंगना ने अपने इस ट्वीट के जरीए साफ कर दिया है कि उन्हें ना तो सरकार की मंशा पर कोई शक है और ना कोरोना वाइरस से लड़ने के लिए बनाये गए प्यम केर्स फंड से वैसे ये पहली बार नहीं है जब कंगना ने प्यम मोदी के किसी फैसले का स्वागत किया है और उन्हें पहले भी कई मोकों पर मोदी सरकार के पक्ष में बयान दिये हैं अब चलिए आपको बताते हैं कि आखिर कंगना ने ये ट्वीट क्यों किया था दरसल कंगना ने ये ट्वीट एक यूजर के सवाल पर किया पवित्रोशेटी नाम की ट्वीटर यूजर ने कंगना रनौट से PMKR Fund के इस्तमाल की बारे में पूछने के लिए कहा था क्या आप प्रधानमंत्री से खुलासा करने के लिए कह सकती हैं कि PMKR Fund का इस्तमाल कैसे हो रहा है अफवा है कि उसका दुरुपयोग हो रहा है ये शक्स लाखों लोगों की प्रेणा है अगर वो सही है तो इसकी रिपोर्ट प्रस्तुत करें यहां अब आपको ये जानना बहुत जरूरी है कि ट्विटर यूजर पवित्र शेटी ने कंगना के उस ट्वीट पर सवाल किया था जिसमें कंगना ने रनवीर सिंग, रनवीर कपूर, आयान मुखर जी और विकी कोशल से ड्रग टेस्ट के लिए ब्लड सांपल देने के लिए कंगना ने कहा था उन्होंने कहा, लोगों के बीच अफवा है कि ये सभी ड्रग के आदी है, वो चाहती है कि इस अफवा का खंडन किया जाए अगर रिपोर्ट ठीक आई है, तो लोगों को वो रिपोर्ट दिखाए अब कंगना के इसी ट्वीट पर तंच कसते हुए, इस पवित्रण नाम की यूजर ने उनसे PM Care Fund के इस्तमाल के बारे में पूछने के लिए कहा था जिसका कंगना ने बेहदी शांदार जवाब देकर उस यूजर की बोलती बन कर दी